हेलो फ्रेंग्स माइनेम इस चंच श्रिवास्ताव और आज में आपको घुमाने वाली हूं नागपुर का गनेश चेकड़ी पहले यह मंदिर थोड़ा पुराना टाइब का था अब इसमें कुछ इनोगेशन हुआ है तो चलिए देखते है कि कैसा हुआ है बहुत दिन के बा क्तिजवा रहते हैं अब यह मंदिर आप इस बनने का पहले श्रह भी अच्छा था यह जह जातव प्रानी मंदिर के और यह म fines पर अभी इसमें क्या बनने वाला है यह एक्जैक्लि मुझे नहीं पता है यह जो प्राना है लाइक मैं जब बच्पल से आती थी तब से में यह को देख रही हूं और अभी यह त्री है यहां पर यहां पर यह नापुल रेल्व स्टेशन के बहुत जादा पास में है और चलि जैसे की कंस्ट्रक्शन चली रहा है और यहां तर बीजादा भी नहीं है जब में पहले आती थी इतनी जादा भीड़ होती थी यहां पर अभी शाग बन रहा है इस वजे से यहां पर जादा भीड़ नहीं है तो अभी हम जैसे आप देख सकते हैं मंदिर में एंटर कर रहा है है देख की प्याली देजाइन है यहां पर आप इसका गेट भी रिखेँगे अभी तक यहीं नहीं लिखिया है अब प्याला कर नियां देख सकते हैं सामने जैसे एक पेड़ है और यहांपर जो है गन्पदी जी का मुर्ति है यही याने गनेश तेक्ड़ी जैसे इनको भूफ ज़ादा माननेता है लोग भूफ ज़ादा आते हैं दर्शन करने जो वैसे मानने जिए जा ऑफ है उसे मुर्ति खुद इससे कहांपर प्रकट होई थी और तबसे फिर यहां पर चालू यह मंदिर बना हुआ है तो सबसे पहले आप जह है दंपती जी के दर्शन कर लीजिए जय गने शाय नमहों जय भगवान जी तो वैसे तो आगेस यहां पर फोटोग्राफिया लाउड नहीं है बाट मैंने पता नहीं था मैंने जितना विडियो बन पाया और मैंने आपके साथ मैंने स्चार करें रूम तो आप देख सकते हैं इतने अच्छे से देखाषी बनाकर पर आप देख सकते कि इतना अच्छा यहां पर इक र्कंष्ट्रक्शन किया हुआ हुआ है जुम्मर आप देख सकते हैं और जो साइट साइड में हैं बहुत सारे अलग-अलग भगवान पर ऐसे नहीं है कि गंपती है बहुत सारे और भगवान भी है यहां पर तो अन्हों मंदिर के बहार आ गया है इसी सरांडिंग में साइड में एक दुर्गवा माताजी का भी मंद आप लोगों को मेरा आज का यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए आपके कोई सजेशन है तो वह आप मुझे कमें बख में लिकर बता सकते हैं इसके अलबाव आप चाहें तो मुझे इंस्ट्राग्राम प करत कि आप मुझे कैट आपके इंसले आपके आपके कीजियो सकते हैं जुआ है ज Lean Is